नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक और tasty healthy weight loss recipe के साथ। weight loss श्रृंखला में आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बार फिर wheat bran recipe. आज की मेरी रेसिपी है wheat bran appe. ये खाने में बेहद स्वादिष्ट होते हैं और बनाना इन्हें बेहद आसान है। ये लेस ऑयल रेसिपी है, फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। बच्चे बड़े सभी इसे इजीली बना लेते हैं। appe की जो ऊपर की लेयर है बहुत क्रिस्पी होती है और अंदर से ये फ्लफ़ी और बहुत सॉफ्ट होते हैं। तो आइए चलिए मेरे साथ देखते हैं इन स्वादिष्ट wheat bran appe को कैसे और किन-किन सामग्री के साथ बना करके तैयार करते हैं। appe बनाने के लिए ये आधा कटोरी मैंने wheat bran लिया है। जो हम गेहूं का आटा छानते हैं, छानने पर जो चोकर निकलता है वही wheat bran है। साथ में मैंने ये आधा कटोरी सूजी ली है। सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं। और ये आधा कटोरी मैंने फ्रेश दही लिया है। साथ में आधा आधा चम्मच नमक, जीरा और आधा चम्मच ही मैंने फ्रूट सॉल्ट लिया है, यानी कि ये आधा सैचेट है। बारीक कटा हुआ एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च ली हैं। यदि घर में हरा धनिया पत्ती है तो वो भी काट कर डाल सकते हैं, इससे appe का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अब एक बड़े बॉल में सूजी, wheat bran, जीरा, नमक डाल देंगे। साथ में हम ये दही है इसे भी डाल करके अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए सभी सामग्री अच्छे से मिल गई है। अब ज़रूरत के अनुसार हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालते जाएंगे और appe का बैटर बना करके तैयार करेंगे। देखिए हमारा appe का बैटर बन गया है। अब इसे ढक करके 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे ताकि हमारी सूजी फूल जाए। जितना पानी उसे सोखना है उसे सोख लेगी। 10 मिनट बाद हम प्लेट हटाकर देखते हैं। देखिए appe का बैटर बिल्कुल ठीक बना है। अब जो हमने अदरक हरी मिर्च काट के रखे थे उन्हें इस बैटर में डाल करके अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए अदरक मिर्ची इसमें मिल गई हैं। अब जो आधा चम्मच यानी कि आधा सैचेट इनो फ्रूट साल्ट है उसे डाल देंगे। ऊपर से एक चम्मच हम पानी का डाल करके इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। लीजिए appe के लिए परफेक्ट बैटर बन करके तैयार है।
appe पैन को मैंने गैस पे गरम कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा देसी घी डालकर उसे भी गरम कर लिया है। अब एक एक चम्मच इस मोल्ड्स में हम appe बैटर को इस तरीके से भरते जाएंगे। देखिए मैंने सभी मोल्ड्स को appe बैटर से भर लिया है। अब इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर क्रिस्प होने तक पकने देंगे। यदि appe पैन नहीं है तो एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में आधा चम्मच घी गरम कीजिए और appe बैटर को डाल करके इस तरीके से फैला दीजिए और ढककर मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर पकने दीजिए। कुछ मिनट बाद appe पैन का हम लिड हटाएंगे और चम्मच से सभी appe को इस तरीके से पलट देंगे। देखिए हमने सभी appe को पलट दिया है और ये अच्छे गोल्डन सिक गए हैं। अब हल्का हल्का घी हम सभी appe मोल्ड में डाल देंगे ताकि हमारे appe दूसरी तरफ से भी क्रिस्प बन करके तैयार हों और इन्हें अब बिना ढके थोड़ी देर पकने देंगे। दूसरी तरफ फ्राई पैन का हम लिड हटाएंगे और इसे भी हम पलट देंगे। देखिए कितना शानदार क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। अब थोड़ा सा घी डाल देंगे इसमें ताकि दूसरी तरफ से भी ये क्रिस्पी बनकर तैयार हो। इधर हमारे appe बनकर तैयार हैं, इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए हमारे सभी appe अच्छे से बनकर के तैयार हैं। देखिए हमारे appe तो अच्छे बनकर तैयार हुए हैं, साथ में जो हमने फ्राई पैन में एक उत्तपम बनाया था वो भी दूसरी तरफ से देखिए कितना क्रिस्पी बनकर के तैयार हुआ है। दोस्तों देखिए एक ही बैटर से हमने दो रेसिपीज़ तैयार की हैं। आगे से यदि आपके पास appe पैन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप फ्राई पैन में इस तरीके से उत्तपम बना करके तैयार कीजिए। ये भी बेहद ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होते हैं। आइए wheat bran appe को तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बाहर से क्रिस्प लगने वाला appe अंदर से कितना फ्लफ़ी, सॉफ्ट और जालीदार बन करके तैयार हुआ है। इन गर्मा गर्म wheat bran appe को हरी धनिया की चटनी के साथ खाने का आनंद उठाइए। हरी धनिया की चटनी की रेसिपी के लिए आप मेरे चैनल पर चटनी की प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट कीजिए। तो दोस्तों इन स्वादिष्ट क्रिस्पी wheat bran appe को आप भी बनाइए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। और भी शानदार नाश्ते की रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिए। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।